हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम है नेहा और आप देखरे बोलीवोड एमपैर चलिए बात करतें सलमान खान के विवादी शो बिग बोस को खत्म होते दें नहीं लगती कि इसके नए सीजन की सुप बुगाट शुरू हो जाती है बिग बोस 15 को लेकर खबरे आनी शुरू हो चुकी है और बीते दिनों ही इस शो में हिस्सा लेने वाले कंटेस्ट की लिस्ट भी सामने आई थी इस लिस्ट में सलमान खान की सुपर हिट फिल्म तेरे नाम की लीडर एक्टर्स भूमी का चावला का नाम भी सामिल है जैसे ही सलमान खान के शो से भूमी का चावला का नाम जुड़ा तो फैंस ही खुशी का कोई ठीकाना ही नहीं था लोग एक बार फिर से अपने टीवी स्किन पर इस सुपर हिट जोड़ी को देखने के लिए बेताब थे लेकिन अब भूमी का चावला ने हर किसी की उम्मिदों पर पानी ही फेर दिया है जी हाँ भूमी का चावला ने ट्वीट करके इस खबरों पर लगाम दी है और साफ कर दिया है कि वो इस शोग का हिस्ता कभी नहीं बनेगी भुमिका चावला ने लिखा है, मुझे बिग बोस का ओफर नहीं मिला था और अगर ओफर भी हुआ तो भी में नहीं करूंगी मुझे पहला दूसरा तिसरा और उसके बाद के कई सीजन का ओफर मिला था और मैंने इसे करने से मना कर दिया था मुझे इस बार ओफन नहीं मिला और अब भी मैं इसे नहीं करूँगी मैं पब्लिक फिगर जरूर हूँ लेकिन मैं 24 गंटे केमरे के सामने नहीं रह सकती हूँ भूमी का चावला के अलावा टीवी एक्टर्स पार्थ सम्थान और शुर्वी चंदना ने भी इस बिग बोज 15 का ओफर ठुकरा दिया है बात करें भूमी का चावला की तो वो कई तेलगू और तमिल फिल्मों में काम कर चुकी है साल 2003 में उन्होंने सल्मान खान की फिल्म तेरे नाम से बोलिवोड में डेब्यू किया था इसके बात भूमी का चावला दिल ने जिसे अपना कहा था फेमिली सिलसिले और एम एस धोनी दा अंट्रोल्ड स्टोरी जैसी फिल्मों में नजर आ चुकी है अभी के लिए इतना ही इसी तरह की खबरों के लिए बने रही हमारे चैनल के साथ